हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन आप baby sweater, cap, baby shoes किसी पर भी बना सकते हैं। और ये डिज़ाइन देखिए बनकर कितना खूबसूरत लगता है और ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है। इस डिज़ाइन के लिए हमने दो के मल्टीपल से फंदे लेने हैं। इस डिज़ाइन के लिए हमने ये चौदह फंदे लिए हैं, फोर्टीन स्टिचेस लिए हैं। अब ये हमारी पहली सिलाई है। सीधी साइड से हमने ये देखिए दूसरे रंग का वूल अटैच कर लिया है। तो हमने सीधी साइड से देखिए दूसरे रंग से देखिए हमने ये सारी सिलाई सीधी बुनाई करनी है। ये हमारी पहली सिलाई है। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। ये हमारी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई है उल्टी साइड से। तो हमने पहला फंदा उतार लेना है। अब हमने देखिए एक दो, ये दो फंदों को पहले हमने इन दोनों फंदों को देखिए ऐसे उल्टा बुनाई करना है। फिर धागा हम पीछे की तरफ करेंगे, इन्हीं दो फंदों को अब हम सीधा बुनाई करेंगे। अब ये दोनों फंदों को निकाल दिया, फिर धागा अपनी तरफ किया। ये देखिए दो फंदों को हमने पहले उल्टा बुनाई किया, फिर धागा पीछे की तरफ करके दोनों फंदों को हमने सीधा बुनाई करना है। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, फिर धागा पीछे करके दो फंदे सीधे बुनाई करेंगे। अब ऐसे ही हमने ये सारे फंदों को बुनाई करना है।
आखिर का फंदा हम उल्टा बुनाई कर देंगे। और फिर देखिए हम सीधी साइड आ गए, हमने तीसरे रंग का वूल अटैच कर लिया है। अब ये हमारी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई है सीधी साइड से। तो हमने ये तीसरे रंग से ये सारी सिलाई सीधी बुनाई करेंगे। सभी फंदों को हम सीधा बुनाई कर देंगे। अब फिर देखिए हम उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है। पहले हमने यहाँ से डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट किया था, अब हम एक फंदा उल्टा बुनाई कर लेंगे। अब हम यहाँ से डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हमने दो फंदे उल्टे बुनाई किए, फिर धागा पीछे करेंगे, इन्हीं दो फंदों को हमने सीधा बुनाई कर देना है। अब इन दोनों फंदों को निकाल दिया, फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बुनाई किए, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे, फिर धागा आगे किया, दो फंदे उल्टे बुनाई किए, इन्हीं दो फंदों को हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हमने ये सारी सिलाई ऐसे ही बुनाई करनी है। अब आखिर में हमारे ये दो फंदे आ गए, इन दोनों फंदों को हम उल्टा बुनाई कर देंगे। अब फिर हम सीधी साइड आ गए। अब फिर से हमने देखिए पहले वाले रंग से बुनाई करना है और ये हमने जैसे डिज़ाइन की पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। तो ये सारी सिलाई हम पहले वाले रंग से सीधी बुनाई करेंगे।
अब हम रॉन्ग साइड आ गए, उल्टी साइड। जैसे हमने डिज़ाइन की दूसरी सिलाई बनाई थी वैसे बनानी है। अब हमने देखिए पहला फंदा उतार लिया। अब हम दूसरी सिलाई में यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट किया था, तो इन दो फंदों को हमने पहले उल्टा बुनाई किया, धागा पीछे की तरफ करेंगे, इन्हीं दो फंदों को हम सीधा बुनाई करेंगे। फिर धागा आगे की तरफ किया, दो फंदे उल्टे बुनाई किए, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे। फिर देखिए दो फंदे हमने उल्टे बुनाई किए, फिर हमने इन्हीं दो फंदों को सीधा बुनाई करना है। अब हमने ऐसे ही ये सारी सिलाई बुनाई करनी है। अब ये देखिए फिर से हम सीधी साइड आ गए। अब हमने फिर से सेकंड कलर से बुनाई करेंगे। हमने इन चार सिलाइयों को ही रिपीट करना है, पर हम बारी बारी से ये अलग-अलग कलर से इसको बनाते जाएंगे और ऐसे ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता जाएगा। ऐसे ये खूबसूरत सा डिज़ाइन आप किसी भी प्रोजेक्ट पर बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।